Hello everyone, welcome to our channel Visual Institute. अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इसको आप सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलिए।
तो शुरू करते हैं class 12th mathematics का lecture number 29, chapter 4 determinant part 7।
आज की क्लास के अंदर हम एक क्वेश्चन करने वाले हैं जो बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। इसको हमें बिना एक्सपेंशन के प्रूफ करना है कि ये जो डिटर्मिनेंट है उसकी वैल्यू होगी 2 times A plus B plus C to the whole cube. तो हम क्या करते हैं कि ये जो एल एच एस है, हम एक बार इसके एल एच एस लेते हैं जो क्वेश्चन हमारे पास गिवन है। तो एल एच एस हमें क्या दे रखा है, हम इसको नोट डाउन करते हैं वापस। A plus B plus two C C C A B plus C plus two A A B B and C plus A plus two B. तो देखिए हमें मालूम है कि आर एच एस के अंदर जो आंसर आ रहा है वो 2 times A plus B plus C का क्यूब है, यानी कि A plus B plus C जो तीन बार आपस में मल्टीप्लाई है। तो जब भी ऐसी चीज़ आती है जो कोई मल्टीप्लाई के अंदर दे रखा है या कोई फैक्टर बना के दे रखा है, तो हमारे माइंड में एक आइडिया लग जाएगा कि इस डिटर्मिनेंट में से वो डाटा ज़रूर कॉमन आया होगा। तो यानी कि इस, इस डिटर्मिनेंट में से A plus B plus C एक चीज़ तो कॉमन आएगी और साथ में टू भी दे रखा, मतलब टू भी यहाँ पर कॉमन आया होगा। तब आपको यही सोचना है कि A plus B plus C कैसे बनाए, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो पहली रो को, तो A plus B plus two C A B दे रखा है, इन सबको ऐड कर दो तो आपको क्या मिलता है, two A plus two B plus two C. Second row को ध्यान से देखो तो इन सबको ऐड करो तो वापस आपको क्या मिलेगा, two A plus two B plus two C, और थर्ड को भी ऐड करो तो क्या मिलेगा आपको, two A plus two B plus two C. यानी कि कॉलम फर्स्ट के एलिमेंट के अंदर अगर कॉलम सेकंड और कॉलम थर्ड के एलिमेंट्स को ऐड करते हैं तो हमें हर बार क्या मिल रहा है, two A plus two B plus two C. तो हम क्या करते हैं, प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं कि जो कॉलम वन है उसको मैं लिखने वाला हूँ column one plus column two plus column three. तो ऐसा करने से हमें क्या मिल जाएगा, हमें चीज़ मिल जाएगी, देखिए two A plus two B plus two C, इधर two A plus two B plus two C, two A plus two B, और एक सेकेंड ये प्लस बन नहीं पा रहा, इधर बन गया प्लस टू सी। और सेकेंड और थर्ड कॉलम को मैं एज इट इज़ लिख लेंगे, तो A B plus C plus two A, A B B C plus A plus two B. तो अब आप देख पा रहे हैं कि जो कॉलम फर्स्ट है उसमें से two A plus two B plus two C common आ रहा है, तो इसको हम कॉमन ले लेते हैं। तो आगे का क्वेश्चन एक वापस इसको रिफ्रेश करता हूँ, उस पर सॉल्व करते हैं। तो जो हमारे पास डाटा मिल गया था वो क्या था, हमें मिल गया था, आ, मैं बाहर कॉमन ले रहा हूँ, two times A plus B plus C मैंने कॉमन ले लिया तो अंदर क्या मिलेगा मुझे, अंदर मिलेगा वन वन वन, क्योंकि यहाँ से तो अपने कॉमन ले लिया। और सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम में एज इट इज़ थे, तो ऊपर क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है तो मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ। A plus B plus C plus two A, A B B C plus A plus two B, ये चीज़ हमारे पास मिल गई। अब हमें वापस A plus B plus C common बनता हुआ नहीं दिखा रहा है, क्योंकि पहली रोज को जोड़े तो ए प्लस बी सी है ही नहीं, कॉलम को ऐड करने पे भी कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। तो अब हम क्या करते हैं कि इसको सॉल्व करते हैं। तो डिटर्मिनेंट को इवेल्युएट करने के लिए मैंने आपको क्या बता रखा था कि आप ऐसी रोज या ऐसी कॉलम लोगे जिसमें मैक्सिमम जीरो हो, लेकिन यहाँ पे तो जीरो है ही नहीं, इसका मतलब हमें जीरो यहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो पहले कॉलम को देखो तो वन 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 दिख रहा है, तो वन को जीरो बनाना बहुत ईजी है। क्या हम दोनों रोज को अगर माइनस कर ले तो वन माइनस वन कितना हुआ, जीरो। तो हम क्या करते हैं कि are to को मैं क्या करता हूँ, मैं लिख लेता हूँ R two minus R one, और आर थ्री को भी मैं क्या लिखता हूँ, जैसे आप चाहो वैसे कर सकते हो, R three minus R one. तो इसका मतलब मैंने are to और आर थ्री को बदला है, तो मैं आर वन को पहले एज इट इज़ लिख लेता हूँ जिससे ज़्यादा दिक्कत नहीं आए। तो वन ए बी इसको मैंने एज इट इज़ लिख दिया। अब are to में से आर वन घटाना है तो one minus one zero, B plus C plus two A में से ए गया तो क्या मिलेगा, B plus C plus A, B plus C plus A, और बी में से बी गया तो क्या मिला, जीरो। फिर आर थ्री में से आर वन घटाना है तो one minus one zero, A में से ए गया तो zero, C plus A plus two B में से बी गया तो क्या मिला, C plus A plus B. Okay students, अब इसको सॉल्व करना है तो आप डायरेक्ट देख पा रहे होंगे कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, तो मैंने एक प्रॉपर्टी आपको बताई थी कि अगर डायगोनल के एक साइड सारे एलिमेंट जीरो हो तो उस डिटर्मिनेंट की वैल्यू उस डायगोनल के एलिमेंट्स का प्रोडक्ट कराने से मिल जाती है। तो यहाँ आप यहाँ पे देखो तो जो डायगोनल हमारे पास दे रखा है इसके नीचे जीरो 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 दे रखा है, इसका मतलब इसका जो आंसर मिलने वाला है मुझे वो डायगोनल के एलिमेंट को मल्टीप्लाई करा दूँ। तो क्या है डायगोनल के element, one into B plus C plus A, C plus A plus B, यानी कि A plus B plus C तो दे रखा है, तो A plus B plus C को दो बार मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या मिलेगा, वो मिलेगा A plus B plus C का होल स्क्वायर। आप इसको पूरा सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक है ना, मल्टीप्लाई करो, बाकी जैसे ही आप कोई और दूसरा लोगे तो उसमें जीरो आ जाएगा, तो जीरो का किसी के साथ मल्टीप्लाई करो तो आपको वापस जीरो ही मिलेगा, है ना। तो अब इनको वापस मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमें क्या मिल गया, two times A plus B plus C का क्यूब, जो कि हमारी क्या है आर एच एस, यानी कि हमने इस क्वेश्चन को प्रूव कर दिया, हैंस प्रूव्ड। तो I hope आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.